सर्दी का मौसम शुरू होने से पहले ही अधिकारियों ने सुरक्षा प्लान तैयार कर दिया है। पॉइंट चिन्हित कर पुलिसकर्मियों की ड्यूटी लगाई जा रही है। पुलिस रात के समय हूटर बजाकर गश्त करेगी। इसके साथ ही थाना और चौकी प्रभारियों को भी रात दो बजे तक भ्रमण करने के निर्देश दिए गए हैं। चौकीदारों को भी सतर्क रहने के लिए कहा गया है। सर्दी के मौसम में अपराधी सक्रिय हो जाते हैं, लूट चोरी की वारदातें बढ़ जाती हैं। क्राइम कंट्रोल करने के लिए अधिकारियों ने सुरक्षा प्लान तैयार कर लिया है। सर्दी शुरू होने से पहले ही पॉइंट चिन्हित कर पुलिसकर्मियों की ड्यूटी लगाई जा रही है। पुलिस रात के समय हूटर बजाकर गश्त करेगी।
देखिए, जैसे हमारे माननीय कमिश्नर साहब हैं, उनका आदेश है कि ठंड में जो ज़्यादा अपराध बढ़ते हैं उन पे अंकुश लगाया जाए। उसी क्रम में हमने क्या किया है, जो हमारे सर्कल के एंट्री एग्जिट सारे पॉइंट्स हैं, तकरीबन चौदह एंट्री एग्जिट पॉइंट्स हैं, सब पे रात में हमने पिकेट लगाई है जो रात के दस से सुबह छः बजे तक एक्टिव रहेंगे। इन पिकेट्स का मेन काम ये है कि जो भी आने जाने वाले संदिग्ध व्यक्ति हैं उनकी चेकिंग करें और जो वाहन संदिग्ध हैं उनकी भी चेकिंग करें, ताकि किसी प्रकार की घटना ना कारित हो सके, क्योंकि जाड़ों में आमतौर पे देखा गया है कि रात्रि में ही ये घटनाएं कारित होती हैं।
लोहा मंडी सर्किल में चौदह पॉइंट चिन्हित किए गए हैं। चिन्हित किए गए पॉइंट पर रात दस बजे से सुबह छह बजे तक पुलिस गश्त करेगी। आने जाने वाले संदिग्ध लोगों की तलाशी ली जाएगी। थाना और चौकी प्रभारियों को भी रात दो बजे तक अपने अपने क्षेत्र में भ्रमण करने के निर्देश दिए गए हैं। चौकीदारों को भी रात के समय सतर्क रहने के लिए कहा गया है।
और जो चौकी इंचार्ज हैं और जो थाना अध्यक्ष हैं उनसे भी कहा गया है कि रात को तकरीबन दो बजे तक गतिशील रहें, अपने क्षेत्र में भ्रमण करते रहें, ताकि इन सभी चीज़ों पे पाबंदी लगाई जा सके। और एक मेन इम्पॉर्टेंट है कि पाँच साल के आपराधिक इतिहास हम देख रहे हैं, जो भी घटनाएं के हॉट स्पॉट्स हैं उन पे सबसे ज़्यादा निगरानी रखी जाएगी और जो भी अपराधी ज़मानत से बाहर हैं उनके खिलाफ भी सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, ताकि इन घटनाओं को रोका जा सके और एक अच्छी तरीके से पूरी सर्दियां गुजरें और सब लोग बिना भयभीत हुए अच्छी तरीके से रह सकें।
पूर्व में जेल की हवा खा चुके क्रिमिनल्स की गतिविधियों पर नजर रखी जा रही है। थाना प्रभारियों को अपने अपने क्षेत्र के अपराधियों की कुंडली खंगालने के लिए कहा गया है। बदमाश चोर जेल के अंदर हैं या बाहर हैं, अगर शातिर बाहर हैं तो क्या गतिविधियां हैं, ऐसे क्रिमिनल्स पर पुलिस नजर रख रही है। SEA NEWS के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।